नमस्ते, मैं हूँ डॉक्टर शिवानी पाइनेनी, मैं एक डायबिटोलॉजिस्ट हूँ। आज हम diabetes के बारे में कुछ बात करते हैं। diabetes में जो आ, सब लोगों को डाउट्स आते हैं, क्या आ, सबसे कॉमन डाउट जो आते हैं खाने के बारे में, क्या खाना है, कैसे खाना है, कितना खाना है, ये सब बहुत सारे डाउट्स रहते हैं diabetes में। तो आज उसके बारे में थोड़ा बात करेंगे। तो टाइप टू diabetes जो है वो लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है, जो हम जीने का तरीका गलत होता है तो टाइप टू diabetes देखते हैं। दूसरा है वेट ज़्यादा रहता है तो ये टाइप टू diabetes आता है पेशेंट्स को। तो ये इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले टाइप टू diabetes में शुगर को कंट्रोल में रखने के लिए खाने का ख्याल रखना पड़ेगा। दूसरा है फिजिकल एक्टिविटी, मतलब डेली वॉकिंग, कुछ ना कुछ किसी चीज, किसी तरह का फिजिकल एक्टिविटी रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके साथ साथ ये खाने पीने का और फिजिकल एक्टिविटी के साथ साथ ये वेट लॉस, जिनके, जिनमें वेट ज़्यादा रहता है उनका वेट लॉस करना भी बहुत इम्पोर्टेंट है। तो ये वेट लॉस के लिए भी क्या खाना है, कैसे खाना है, इसके बारे में हम बात करते हैं। खाने के बारे में जब हम बात करते हैं, चार चीज़ें ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। उसमें क्या खाना है, कितना खाना है, कितने बार खाना है, कौन से टाइम पे खाना है, ये चारों चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। तो खाने के बारे में हम टाइप टू diabetes में बात करेंगे तो क्या, कितने बार खाना है, क्या खाना है, ये चार सारे चीज़ के बारे में हम बात करते हैं। टाइप टू diabetes में जब टैबलेट लेते हैं, टैबलेट के ऊपर कंट्रोल में, टैबलेट से शुगर कंट्रोल में रहते हैं, उनका एक डाइट, डाइट फॉलो करना बहुत इम्पोर्टेंट है। वो क्या है, ये वो है थोड़ा थोड़ा खाना और हर दो ढाई घंटे में खाना बहुत इंपॉर्टेंट। मतलब जब भी खाते हैं पेट भर के नहीं खाना चाहिए, थोड़ा गैप रख के खाना है और ये हर दो ढाई घंटे में कुछ ना कुछ healthy खाते रहना है। इससे क्या होता है, एकदम से शुगर बढ़ नहीं जाता और एकदम गैप जब ज़्यादा आता है तो शुगर डाउन होने का रिस्क रहता है। तो जब टैबलेट लेते हैं तो ये फॉलो करना, स्मॉल फ्रीक्वेंट मील पैटर्न बोलते हैं, ये फॉलो करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्या खाना है, हमको पता है बहुत आ, का ये शुगर किससे बढ़ता है, कार्बोहाइड्रेट से शुगर ज़्यादा बढ़ता है और फैट से क्या होता है, कैलोरी इंटेक बढ़ जाता है और वेट गेन भी हो जाता है, वेट भी बढ़ जाता है, वजन बढ़ जाता है। तो वेट कंट्रोल में, वजन कंट्रोल में रखने के लिए और शुगर कंट्रोल में रखने के लिए फैट का इंटेक कम करना है। फैट खाना मतलब क्या, फैट में, फैट बोले तो ये तेल का इस्तेमाल कम करना, तेल हो या घी हो या बटर हो, ये सब का इस्तेमाल कम करना है। कार्बोहाइड्रेट्स में किस में ज़्यादा रहता है, जो सफ़ेद, यूजुअली सफ़ेद जो रहते हैं, वाइट राइस, ये चीनी या मैदे से जो भी बनता है, इसमें ज़्यादा वे कार्बोहाइड्रेट्स रहते हैं। तो इसका जो कंजम्पशन जो है, जो कार्बोहाइड्रेट का कंजम्पशन जो है वो कम करना है और ज़्यादातर फाइबर और प्रोटीन का इंटेक करना है। तो जब भी हम खाने खाना लगाते हैं तो उसमें कार्बोहाइड्रेट्स और फैट का क्वांटिटी कम रखना है और प्रोटीन और फाइबर का इस्तेमाल ज़्यादा करना है। मतलब जब भी हम चावल खाते हैं, चावल चावल या रोटी का क्वांटिटी कम रखना है और सब्जी, दाल, अगर नॉनवेज खा रहे हैं तो नॉनवेज, चिकन, फिश, ये अंडा, ये ज़्यादा खा ज़्यादा रख के प्लेट बनाना है। तो ये ये प्लेट बनाने का एक तरीका है। या नाश्ते में क्या करना है, सबसे पहले टाइम के हिसाब से टाइम के बारे में बात करते हैं। सुबह उठने के बाद एक घंटे के अंदर रात को भिगोए हुए बादाम, पिस्ता, अखरोट, ये सब थोड़ा ये ये खाना हेल्थ के लिए, सेहत के लिए बहुत अच्छा है, बहुत ज़्यादा फाइबर में मिलता है। इसके साथ अगर आपको चाय कॉफ़ी की आदत है तो वो भी पी सकते हैं, लेकिन बिना चीनी का, उसमें कुछ भी नहीं मिलाना है। उसके बाद नौ साढ़े नौ बजे बजे नाश्ता हो गया। आपको रोटी की आदत है तो रोटी खा लीजिए या ओट्स खा सकते हैं या जो ब्राउन राइस से बना हुआ इडली डोसा वगैरह ये खा सकते हैं। और ये नौ साढ़े नौ बजे नाश्ता हो गया और ग्यारह बजे एक फ्रूट खाना बहुत इम्पोर्टेंट है। जैसे मैंने अभी बात बताया है, जब भी खाते थोड़ा थोड़ा खाना है और गैप ज़्यादा नहीं आना चाहिए। तो ग्यारह बजे ये मिड मॉर्निंग स्नैक के तरह में एक फ्रूट खा लीजिए और फल खा लीजिए। दोपहर को एक और दो के बीच में लंच हो गया। लंच में अगर रोटी खाना है तो रोटी खा सकते हैं या चावल खाना है तो चावल खा सकते हैं। रोटी हो या चावल हो उसका क्वांटिटी कम करना है और सब्जी दाल ये ज़्यादा लेना है। सलाद ले लीजिए, खीरा टमाटर ये सब डाल के सलाद बना के खा लीजिए। और शाम को चार और पाँच के बीच में भी एक स्नैक लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। उसमें ज़्यादा प्रोटीन फाइबर रिच स्नैक लेना इम्पॉर्टेंट है। उसमें ये अंडा उबाल के खा सकते हैं या ऑमलेट बना के खा सकते हैं और या मूंग दाल, चना दाल उसको भिगो के या स्प्राउट्स जैसे बना के या उबाल के कुछ भी बना के वो खा सकते हैं या मखाना खा सकते हैं, सोया खा सकते हैं। ये सब इसमें प्रोटीन ज़्यादा रहता है, प्रोटीन ज़्यादा रहता है, फाइबर ज़्यादा रहता है। ये शाम का स्नैक हो गया। इसके साथ आपको चाय कॉफ़ी पीना है तो वो भी पी सकते हैं। रात को साढ़े आठ बजे डिनर ख़त्म करना है। ये डिनर में जितना हो सकता है उतना चावल नहीं इस्तेमाल करें तो अच्छा है। चाहे दो रोटी खा सकते हैं, फिर सब्जी दाल वगैरह ज़्यादा लेके खाना है। और सोने से पहले एक गिलास दूध पीना बहुत इम्पोर्टेंट है।
इसमें सारे ये जो ब्रेकफास्ट हो गया, लंच हो गया, डिनर, इसमें सारे चीज़ों में सबसे ज़्यादा हम कंसंट्रेट, आपको कंसंट्रेट करना है फाइबर और प्रोटीन। प्रोटीन मतलब दाल में प्रोटीन ज़्यादा रहता है या अंडे में प्रोटीन रहता है। नॉन वेज खाते हैं तो उन नॉन वेज में ज़्यादा चिकन अच्छा है, फ़िश में ज़्यादा प्रोटीन रहता है। ये रेड मीट जो बोलते हैं, जब मटन, ये बीफ, ये जो खाते हैं वो कम खाना बेटर है। लीन मीट जो बोलते हैं, चिकन, फ़िश, ये रेगुलरली खाना अच्छा, सेहत के लिए अच्छा होता है, जब तक कि cholestrol का भी कम इंटेक हो जाए। और ये जब भी आप ये खाना बनाते हैं, ये ख्याल रखिए कि ये तेल का इस्तेमाल कम कर रहे हैं, तेल हो या घी हो, डालडा हो, कुछ भी हो, उसका इस्तेमाल कम करना है। और आ, तेल में जो तलते हैं ये पकोड़े, भज्जी, ये सब कम खाना है। और ये जो खाने में जब जब भी खाते हैं सबसे ज़्यादा वेजिटेबल, ये चावल भी जब आप खाते हैं जितना हो सकता है उतना ये ब्राउन राइस या सिंगल पॉलिश राइस जो कहते हैं वो लेना इम्पोर्टेंट है, क्योंकि वाइट राइस में सिर्फ कार्बोहाइड्रेट्स रहते हैं, फाइबर पूरा निकाल देते हैं। और ये जब फ्रूट्स खाते हैं, फ्रूट्स में भी पूरा स्किन के साथ, मतलब बिना छिलका निकाले खाना इम्पोर्टेंट है। तो ये आ, सबसे सबसे इम्पोर्टेंट है कि ये स्मॉल फ्रीक्वेंट मील जब भी खाते हैं थोड़ा थोड़ा खाना है और ज़्यादा गैप नहीं आना चाहिए, हर दो ढाई घंटे में खाते रहना है। उसके साथ साथ जब भी खाते हैं प्रोटीन और फाइबर, मतलब नॉन वेज ये सब ज़्यादा खाना है, नॉन वेज अंडा दाल वगैरह सब लेना है और सब्जी का इस्तेमाल ज़्यादा करना है, फाइबर और प्रोटीन ज़्यादा लेना है, फैट और कार्बोहाइड्रेट कम लेना। कार्बोहाइड्रेट मतलब चीनी, मैदे से जो भी बनता है, वाइट राइस, गेहूं का आटा, ये सब थोड़ा कम खाना है। और इसके साथ ये आ, आ, और फैट का इस्तेमाल कम करना है। तो ये जो है स्मॉल फ्रीक्वेंट मील पैटर्न, ये जो फॉलो फॉलो करना डायबिटीज़ में बहुत इम्पोर्टेंट है।